सब्सक्राइब नाम पिंटू शिंग्यादो है और आप देखना शुरू कर चुके हैं नियुजलाइब दोस्तों पत्ना हाई कोट ने हत्कडी लगाकर विडियो बनाने और सोशल मेडिया पर अपलोड करने के मामले में यूटूबर मनिश कस्यप को जमानत दे दिया है नियामोर्ती शुनिल कुमार पवार की एकल पीठ ने बुदवार को मनिश कस्यप की ओर से दायर नियमित जमानत अरजी पर शुनवाई की गुरतलब है कि आर्थीक अपराग एकाई ने ट्रेन में हत्कडी लगाकर सोशल मेडिया पर विडियो अपलोड करने से लेकर गत बार मार्ज को कान संक्या पांच वाई तेश दर्ज किया था और इसी मामले में हाई कोट ने नियमित जमानत दे दे हैं राके मनिश कस्यप अवे जेल से बाहर नहीं निकलेंगे उनके खिलाब कई अपराधीक मामले दर्ज हैं जब तक सभी मामलों में जमानत नहीं मिल जाती है तब तक जेल में ही रहना होगा बता दे कि 18 मार्ज 2023 को बेतिया में दर्ज एक अपरादीक मामले में कुर्की जब्ती की परिक्रिया शुरू होने के बाद मनिशकस्यप ने जगदीज पूर्थाने में शरेंगर कर दिया था मनिशकस्यप को पटना लाय गया था जहांसे बिहार पुलिस की पूस्ताज के बाद तमिलाडो पुलिस ने भी उन्हें गिरफ्त कर लिया और मदेवली ले गई तमिलाडो पुलिस ने यूटूबर पर NSA यानि कि रास्टी सुरक्सा कानून की धाराओं में कारवाई शुरू कर दी हलाकि बाद में मुदेर मदूरे कोट ने मनिशकस्यप लगेने से कोहटाने का आदेश जारी किया और जमानत भी दे दिया है गौरतला भेकी कुछ शिम महीने पहले कि एक वीडियो यमकर वारल हुआ था वारल वीडियो में कोट में पेशी के दवरार मनिशकस्यप ने लालूई आदव के खिलाब बड़ी बात कही थी हाथकड़ी में जकड़े मनिशने तेश्वी आदव पर जम कर भडास निकाले उन्होंने जेल के अंदर की वेवस्था पर सवाल भी उठाए उसके बाद सुरक्षा कर्मियों पर कारवाई करते हुए उनकी कोट में संदेश पेशी पर रोक लगा दे गई और वीडियो कांफरेंसिंग के पेशी की वेवस्था जो है उकी गई है हलाकि जो खबर निकल कर सामने आ रहे थी कि मरेश कस्यप को हाई कोट से राहत मिली है बेल मिल गया है लेकिन अभी भी जेल में ही रहना होगा जेल से बाहर अभी नहीं आ सकते हैं बाकि इस खबर को लेकर आप किराई क्या है बताईए धन्बाद